तो आज के इस वीडियो में हम लोग iphone 13 ऑर्डर करने वाले हैं और वो भी एकदम एक नए website से। और यहाँ पे website का नाम है mobixpress. और mobixpress ऐसा नहीं है कि मुझे आज ही पता चला और आज ही मैंने फोन ऑर्डर कर दिया। mobixpress को मैं पिछले दो महीने से फॉलो कर रहा हूं। इनके YouTube channel, Facebook page, Twitter page, सारे जगह पे मैं फॉलो कर रहा हूं। लोगों का, कस्टमर का मैं फीडबैक देख रहा हूं। सारा चीज जब मुझे यहाँ पे सेटिस्फैक्टरी लग रहा है, सही लग रहा है, उसके बाद ही मैंने फाइनली डिसीजन लिया कि यहाँ पे mobixpress से भी कुछ फोन ऑर्डर किया जा सकता है। तो मैंने आज सुबह ही डिसीजन लिया क्यों ना इस website को एक बार टेस्ट कर लिया जाए और साथ ही साथ क्यों ना इस website से कोई भी एक फोन ऑर्डर किया जाए। तो मैं सुबह से काफी ज्यादा इस website के ऊपर रिसर्च कर रहा था, देख रहा था क्या-क्या फोन यहाँ पे अवेलेबल है और क्या किस प्राइस पे अवेलेबल है। और मुझे फाइनली दिखा iphone 13, जो कि मेरे हिसाब से सही प्राइस पे यहाँ पे मिल रहा है। तो आज इस website से हम लोग iphone 13 ऑर्डर करेंगे। और mobixpress के ऊपर मेरा ट्रस्ट इसीलिए ज्यादा बैठा क्योंकि यहाँ पे मेरे जान पहचान के रिलेटिव में उस mobixpress का जो शॉप है एक्चुअल कलकत्ता में वो शॉप है, उस शॉप को मैं भिजवाया था मेरे एक फ्रेंड को और मेरा फ्रेंड उस शॉप को देख के भी आया है कि वो एक्चुअल में एग्जिस्ट करता है। तो यहाँ पे जो स्कैम है वो स्कैम होने का जो चांस है वो बहुत ही कम है। अब ऑर्डर करके देखते हैं और देखते हैं कि किस तरह से इसका ऑर्डर का प्रोसीड्यूर है। तो जब भी आप कोई भी नया website को ट्राई करोगे तो मेरे हिसाब से आप काफी अच्छा उसमें रिसर्च कर लोगे, उसके बाद ही ऑर्डर करना, नहीं तो आज के डेट में स्कैम होने का जो चांस है वो बहुत ही ज्यादा है। इसलिए सोच समझ के अच्छे से प्राइस चेक करके, अच्छे से प्रोडक्ट चेक करके, एक्चुअल लोकेशन उस website का है कि नहीं, कहीं उनका शॉप है कि नहीं, लोगों का फीडबैक कैसा है, कस्टमर का यहाँ पे फीडबैक कैसा है, हर एक चीज चेक करने के बाद ऑर्डर करें। तो mobixpress का website खोलने के लिए डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे गूगल पे सर्च कर लेंगे mobixpress. तो यहाँ पे मैंने एंटर कर दिया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो mobixpress dot in website मेरे पास खुल के आ गया। इस website का जो यूजर इंटरफेस है वो कुछ इस तरह से आपको दिखने को लगेगा। इसमें लगभग आपको सैमसंग, नोकिया, आईफोन, वीवो हर तरह के फोन मिलता है, लेकिन वही बात website में उतना ज्यादा यहाँ पे अपडेट नहीं रहता है जितना अपडेट आपको फेसबुक पे देखने को मिलेगा, जो कि mobixpress का पेज है। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ से डायरेक्टली कुछ सैमसंग के फोन का भी प्राइस चेक कर लेते हैं। सैमसंग गैलेक्सी ए सेवेंटी थ्री फाइव जी का यहाँ पे प्राइस उनतीस हजार पांच सौ है। और यहाँ पे इस website का सबसे बड़ा खासियत मुझे ये लगा कि जो प्रोडक्ट आपको एक्चुअल में मिलेगा वो रिफर्बिश प्रोडक्ट नहीं होगा, वो एक्चुअल में सेकेंड हैंड प्रोडक्ट होगा। और जो प्रोडक्ट आपको मिलेगा उसमें आपको बिल भी मिलेगा। तो इस website में ज्यादातर जो प्रोडक्ट है वो अंडर वारंटी वाला प्रोडक्ट है। तो जनरली एक साल का आपको वारंटी मिलता है। इसमें हो सकता है छह महीना पुराना, चार महीना पुराना या तो नौ महीना पुराना, इस तरह का फोन रहता है जिसमें आपको वारंटी मिलता है कंपनी की तरफ से। ये website आपको वारंटी प्रोवाइड नहीं करता है, लेकिन जो आपको एक्चुअल में वारंटी मिलेगा वो कंपनी की तरफ से मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग किसी भी फोन को उठा के देख सकते हैं, Samsung Galaxy A fifty three five G. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सुपर मिंट कंडीशन है, थ्री मंथ ओल्ड है। इसका मतलब नाइन मंथ का आपको यहाँ पे सैमसंग का वारंटी मिल जाएगा, जो कि मेरे हिसाब से इस website का एक खासियत है। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली ज्यादा ना घूम फिर के आईफोन में चले जाते हैं और आईफोन में आप लोग देख सकते हो यहाँ पे तीन फोन अवेलेबल है, जहां पे iPhone 13 one twenty eight GB red available है जो कि 58,000 यहाँ पे प्राइस शो कर रहा है। 12 मिनी यहाँ पे अवेलेबल है और 13 two fifty six GB midnight भी अवेलेबल है, लेकिन इसका प्राइस आप लोग देख सकते हो 59,499 है। और अगर मैं इसमें क्लिक करता हूं तो यहां पे आप लोग देख सकते हो इसका स्टॉक आउट है। अदर देन ये टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला जो वर्जन है वो ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है। अदर देन यहाँ पे अगर हम लोग एक वन ट्वेंटी एट जीबी की बात करें तो वन ट्वेंटी एट जीबी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इन स्टॉक है, सुपर मिन कंडीशन बता रहा है, थ्री मंथ ओल्ड है। तो जबकि यहाँ पे ये लोग थ्री मंथ ओल्ड मेंशन कर रहा है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे डेफिनेटली बैटरी हेल्थ जो होगा वो 100% होना चाहिए। बाकी आने के बाद हम लोग चेक करेंगे कि ये जो फोन है उसमें बैटरी हेल्थ कैसा मिलता है, सारे पार्ट्स ओरिजिनल है कि नहीं, हर एक चीज बहुत ही ज्यादा बारीकी से टेस्ट किया जाएगा। इनकेस अगर हमारे डिवाइस में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है तो यहाँ पे फाइव डेज रिटर्न पॉलिसी भी है, तो वो भी देखने वाली बात होगी कि अगर प्रोडक्ट में एक्चुअल में कुछ दिक्कत आता है तो ये लोग रिटर्न लेता है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो iPhone 13 one twenty eight GB red colour का प्राइस यहाँ पे 58,000 शो कर रहा है। यहां से हम लोग डायरेक्टली एड टू कार्ट करेंगे। बाकी यहाँ पे आप व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है और website का बहुत सारे नंबर दिया हुआ है, वो सारे नंबर को भी आप यहाँ पे कॉल करके अपने प्रोडक्ट का क्वालिटी के बारे में पूछ सकते हो। लेकिन एक्चुअल में जब तक प्रोडक्ट मेरे पास नहीं आता है मुझे नहीं पता है कि इस प्रोडक्ट का क्वालिटी मुझे कैसा मिलेगा। तो यहां से हम लोग प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करेंगे और यहां पे आप लोग देख सकते हो मेरा जो एड्रेस है वो मैं ऑलरेडी फिल कर चुका हूं, इसलिए कंप्लीट मेरा यहां पे एड्रेस आ रहा है। तो यहां से मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूं। टोटल यहाँ पे प्रोडक्ट का प्राइस है 58,000 और यहाँ पे शिपिंग जीरो है और कन्वीनियंस फी जीरो है। लेकिन ये जो कन्वीनियंस फी है वो एक्चुअल में जीरो नहीं है। मैं आप लोगों को दिखाता हूं किस तरह से ये कन्वीनियंस फी जीरो नहीं है। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है online payment mode, cash on delivery, store pickup. तो ऑनलाइन पेमेंट मोड में यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कन्वीनियंस फी जीरो एक्स्ट्रा, तो मतलब यहाँ पे कोई भी कन्वीनियंस फी नहीं है। लेकिन अगर हम लोग इसी तरह से इसको कंफर्म करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कन्वीनियंस फी निकल के आ रहा है दो हजार छप्पन रुपया। तो दैट्स मीन यहाँ पे कन्वीनियंस फी है। तो यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट करना यहाँ पे मुझे नहीं लगता है कि सही है, क्योंकि दो हजार रुपया आपको एक्स्ट्रा लग जाएगा।
अगर मैं यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी पे क्लिक करता हूँ तो कैश ऑन डिलीवरी पे यहाँ पे लिख के आ रहा है कि कन्वीनियंस फी जो होगा वो 5% एक्स्ट्रा होगा। 58,000 का यहाँ पे आपको कन्वीनियंस फी देना पड़ेगा 5%, लगभग उनतीस सौ रुपया आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज लग जाएगा अगर आप यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी करते हो। तो सबसे अच्छा ऑप्शन है यहाँ पे स्टोर पिकअप। अगर यहाँ पे आप स्टोर पिकअप कर सकते हो तो स्टोर जाके ले लेना सबसे बेस्ट है। बस यहां से आप बुकिंग कर सकते हो। तो यहां पे मैंने mobixpress को कॉल करके पूछा कि मैं स्टोर नहीं आ सकता हूं, बाकी ऑनलाइन पेमेंट और कैश ऑन डिलीवरी पे काफी ज्यादा चार्जेस लग रहा है। और उन्होंने कहा कि आप स्टोर पिकअप का यहाँ पे ऑप्शन चूज कर ले और फाइव फिफ्टी रुपीज के आसपास मुझे कहा है कि पे कर दे और उसके बाद वहां पे एग्जीक्यूटिव से कॉल आ जाएगा और मेरा ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो जाएगा और ये लोग मेरा ऑर्डर को कुरियर कर देगा। अब जब मैंने यहाँ पे स्टोर पिकअप का ऑप्शन चूज किया तब यहाँ पे ऑप्शन मेरे को दिख रहा है पांच सौ रुपया मुझे पे करना पड़ेगा और इसके लिए कन्वीनियंस फी जो होगा वो ट्वेंटी वन रुपीज होगा। जैसे ही अपने पेमेंट को कंप्लीट कर दिया, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एरर्स हो गया। हालांकि यहाँ पे मेरे अकाउंट से five twenty one rupees already deduct हो चुका है। यहाँ पे website को मैंने फिर से खोल लिया है, माय ऑर्डर सेक्शन में मैं चला जाता हूं। अभी भी आप लोग देख सकते हो ऑर्डर स्टेटस यहाँ पे पेंडिंग बता रहा है, दैट्स मीन ऑर्डर कंफर्म नहीं हुआ है। तो होपफुली ये बहुत जल्दी कंफर्म हो जाएगा और ऑर्डर जैसे ही मेरे पास रिसीव हो जाएगा उस वीडियो में मैं आप लोगों को बाकी का जो प्रोसेस है वो भी बताऊंगा, साथ ही साथ प्रोडक्ट को अनबॉक्सिंग करके भी दिखाऊंगा कि एक्चुअल में mobixpress जिस तरह का प्रॉमिस कर रहा है वो उस तरह का प्रॉमिस सही है कि नहीं और एक्चुअल में प्रोडक्ट का क्वालिटी हमें कैसा मिलता है। तो उसके लिए आप लोग डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.